नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का इस यूट्यूब चैनल में। होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। तो जी हाँ, एक ही सवाल हर बच्चे के जुबान पे, सर मेहनत तो कर रहे हैं लेकिन इम्प्रूवमेंट नहीं नज़र आ रहा है। बहुत मेहनत करी, इतनी मेहनत करी, उतनी मेहनत करी, लेकिन क्या करे, बोले तो बोले क्या, करे तो करे क्या, वाह CSIR वाह। ऐसे जो है सवाल दिमाग में लोगों के आते हैं कि अगर इतना हम मेहनत कर रहे हैं तो अब इसके बाद हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो अब जो मेहनत आप कर रहे हैं उस मेहनत के बाद भी अगर इम्प्रूवमेंट आपको नहीं मिल रही है तो what you have to do, क्या करें। इसी मुद्दे के ऊपर बातचीत करने के लिए आज मैं जुड़ा हुआ हूँ इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले इस वीडियो को तीन जो है सबसेट में हम डिवाइड कर सकते हैं कि पहला कि आप जो मेहनत कर रहे हैं वो मेहनत इल्यूजन बेस्ड मेहनत तो नहीं है ना। दिमाग में आपके सबसे पहली चीज़ आनी चाहिए कि whatever you are doing that should not be illusion based effort. ठीक है, आपकी मेहनत इल्यूजन बेस्ड नहीं होनी चाहिए। दूसरी चीज़ है कि अगर आपको अगर जो एफर्ट आप इल्यूजन बेस्ड नहीं भी कर रहे हैं उसके बाद भी अगर आपको जो है तरक्की नहीं मिल रही तो आपको क्या करना चाहिए, उसके बारे में जो है हम बात करेंगे। एंड वो तीसरा पार्ट जो आ जाएगा वो है कंक्लूजन्स। ठीक है, फर्स्ट पार्ट पे बात करते हैं कि अगर आप जो मेहनत कर रहे हैं वो इल्यूजन बेस्ड तो नहीं है। सबसे पहला सवाल आप जो मेहनत कर रहे हैं उसको आइडेंटिफाई करने का। इल्यूजन बेस्ड मेहनत में कई तरीके के जो है वो कैटेगरीज को आप जो है डिवाइड कर सकते हैं। The first one should be the exaggerated effort. कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो आधे घंटे एक घंटे पढ़ लेने के बाद जो है उन्हें ऐसा लगने लगता है कि उन्होंने बहुत ज़्यादा एफर्ट कर लिया है और इतना ज़्यादा एफर्ट कर लिया कि भाई साहब बहुत मेहनत कर लिया आज मैंने, आज तो एक घंटा कॉन्टिन्यूस पढ़ लिया। और ये एफर्ट एक्चुअली में उतना ज़्यादा एफर्ट नहीं है जो कि करना चाहिए, जितना होना चाहिए, लेकिन उनके मन में ये एग्जैजरेटेड एफर्ट अपने आप को फिट कर लेते हैं कि मैंने मेहनत बहुत सारी कर ली है। अगर आप इस एफर्ट के कैटेगरी में आते हैं तो ज़रूर आपको सोचने की ज़रूरत है कि आपका जो मेहनत है, आपका जो एफर्ट है, आपका जो हार्ड वर्क है वो इल्यूजन बेस्ड है। दूसरा इल्यूजन बेस्ड वर्क होता है वो है आपके इंटरप्टेड जो है हार्ड वर्क। कई सारे आजकल सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो है सोशल मीडिया का। स्टूडेंट 10-15 मिनट पढ़ता नहीं कि रील्स और शॉर्ट्स के दुनिया में खो जाता है, मैसेजेस चेक करेगा, शॉर्ट्स देखेगा, रील्स देखेगा। अगर आप इस कैटेगरी से मेहनत कर रहे हैं, आधे घंटे पढ़ा, आधे घंटे सोशल मीडिया, आधे घंटे पढ़ा, आधे घंटे सोशल मीडिया, तो अगेन आपका जो एफर्ट है वो कंसिस्टेंट एफर्ट नहीं है, वो एक रिजल्ट ओरिएंटेड एफर्ट नहीं है, that is illusion based effort. तो इस एफर्ट से जो है बचिए कि अगर आप इल्यूजन बेस्ड एफर्ट कर रहे हैं तो। इसके बाद जो बात कर लेते हैं थर्ड एफर्ट। कई सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो टाइम बेस्ड जो है एफर्ट जो है वो क्वांटिटेटिव एफर्ट, यानी कई सारे बच्चों को ऐसा लगता है कि अगर वो चार घंटे सिर्फ किताब खोल के बैठा रहा तो उसने एफर्ट कर लिया। अब उस चार घंटे में उसने सीखा कितना, इस पे मैटर ही नहीं करता। उसने सीखा कितना, उस क्वालिटेटिव स्टडी के ऊपर बात ही नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटेटिव स्टडीज़ के ऊपर बात करते हैं। और अगर आप क्वांटिटेटिव स्टडी कर रहे हैं यानी आप इल्यूजन बेस्ड स्टडी कर रहे हैं, तो अगर आप इन तीनों कैटेगरी में आते हैं, एग्जैजरेटेड एफर्ट या आप इंटरप्टेड एफर्ट या जो है क्वांटिटेटिव एफर्ट में आते हैं, तो कृपया इन तीनों एफर्ट से बाहर निकलिए। ये तीनों एफर्ट जो है वो इल्यूजन बेस्ड एफर्ट आते हैं, मतलब आपको लगता है कि आप पढ़ाई कर रहे हैं लेकिन आप पढ़ाई एक्चुअली में नहीं कर रहे होते हैं। आपकी जो पढ़ाई होनी चाहिए वो क्वालिटेटिव होनी चाहिए, यानी ग्रैस्प करिए टॉपिक्स को, टॉपिक वाइज स्टडी करिए, टाइम वाइज स्टडी मत करिए। आपको सीखना है, जो टॉपिक सीखना है उसके ऊपर जो है फोकस करके स्टडी करिए। तो बात कर लेते हैं कि द टेन रूल, आखिर में वो टेन टॉपिक्स रूल कहता क्या है। आप टेन टॉपिक्स या फाइव टॉपिक्स रूल को फॉलो कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन योर इंटरेस्ट। तो सबसे पहले बात करेंगे फाइव टॉपिक्स रूल को, यानी आज से आप शुरू करिए डेली फाइव न्यू टॉपिक्स को Learn करने के लिए। आई रिपीट, मैंने आपको रीडिंग के लिए नहीं बोला है, Learn करने के लिए बोला है। पढ़ने और सीखने में फ़र्क होता है। किसी भी चीज़ को पढ़ लेना जरूर नहीं कि आप उसे सीख ही रहे हैं, इसलिए फाइव न्यू टॉपिक्स को Learn करिएगा, रीड मत करिएगा। तो पांच नए टॉपिक्स को आज से शुरू करिए Learn करने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पे पांच नए टॉपिक्स अगर मैं biochemistry से बोलूँ, शुरुआत में अमीनो एसिड हो गया, टाइट्रेशन हो गया, स्ट्रक्चर्स उसके हो गए, प्रोटीन स्ट्रक्चर्स हो गए, ऐसे कुछ टॉपिक्स है। मैंने टर्म नहीं बोला है, टॉपिक्स बोला है। तो पांच नए टॉपिक्स को डेली Learn करिए। आपके पास है दो महीने, दो महीने का मतलब साठ दिन। अगर साठ दिन में पांच नए टॉपिक्स को Learn करते तो कितने नए टॉपिक्स को Learn किया? थ्री हंड्रेड टॉपिक्स को। और थ्री हंड्रेड टॉपिक्स को अगर ध्यान दे तो तेरह या दस से डिवाइड करिए तो लगभग तीस टॉपिक्स जो हो जाएंगे पर यूनिट्स। आप समझ सकते हैं, आप हर टॉपिक्स को Learn कर सकते हैं अगर आप एटीट्यूड बनाए तो। देखिए, किसी किसी की कैपेसिटी दस टॉपिक Learn करने की होगी पर डे और किसी किसी की दो टॉपिक्स होगी। आप अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग जो है चूज़ करिएगा। लेकिन मैंने फाइव टॉपिक्स को ऑन एन एवरेज रखा हुआ है जो आप कर सकते हैं, चाहे किसी प्लेटफॉर्म से जुड़ के या सेल्फ स्टडी करके। इसके अलावा जो है अगर आप सोने पे सुहागा चाहते हैं, लर्निंग के साथ साथ अगर आप रिकॉलिंग को मिक्स कर लेना तो समझ लीजिए बेस्ट कॉम्बिनेशन है। फाइव टॉपिक्स Learn करिए नए टॉपिक्स को और फाइव ओल्ड टॉपिक्स को रिकॉल करिए। अगर आप रिकॉलिंग कैसे करते हैं नहीं जानते हैं तो इसी चैनल पे मैंने रिकॉलिंग का पूरा डिटेल मेथड बताया हुआ है, जाके देख लीजिएगा और सीख लीजिएगा कि रिकॉलिंग करते कैसे है। तो एक बार फिर से मैं बता दूं, फाइव न्यू टॉपिक्स को Learn किया और फाइव ओल्ड टॉपिक्स को जो है रिकॉल किया। न्यू टॉपिक्स को Learn किया और फाइव टॉपिक्स को रिकॉल किया, टोटल हो गए टेन टॉपिक्स। अगर ten topics daily, five for learning, five for recalling, आप सोच लीजिए ten topics daily, sixty days, six hundred topics, three hundred topics learn किया, उसी थ्री हंड्रेड टॉपिक्स को रिकॉल कर लिया, वो कितना स्ट्रांगली आपका प्रिपेयर हो जाएगा। अगर आप सिक्सटी डेज बहुत ब्रॉड लग रहा है आपको तो आप इसको सिर्फ वन वीक ट्राई करके देखिए, एक हफ्ते ट्राई कर लीजिए, जाइए एक हफ्ते जो है इस फाइव टॉपिक्स को Learn करिए, फाइव को रिकॉल करिए और ट्राई करके देखिए कि इंप्रूवमेंट है कि नहीं है। आप खुद इस वीडियो में आके ज़रूर बताइएगा कि इंप्रूवमेंट है कि नहीं है।
इसके साथ इसी में एक और एड ऑन करना चाहूँ तो 5 topics learn, 5 topics recall, 5 new topics learn, 5 new topics recall, 5 old topics recall and 5 topics जो रिकॉल हुआ है उसी को प्रैक्टिस कर लीजिए। इसको बोलते हैं 15 रूल, 5 10 15, 5 10 15, 5 10 15। अगर आपने ट्राई कर लिया, 5 न्यू टॉपिक्स लर्न किया, 5 न्यू टॉपिक्स जो है, 5 ओल्ड टॉपिक्स आपने रिकॉल किया और जो टॉपिक आपने रिकॉल किया उसी पे प्रैक्टिस कर लिया, ये है बेस्ट स्ट्रेटजी। ट्राई करके देखने की कोशिश करिएगा। अगर आप एक हफ्ते भी ट्राई करेंगे और इंप्रूवमेंट नहीं हुआ, आप इसी वीडियो में आके मुझे बताइएगा सर इंप्रूवमेंट नहीं है और क्यों नहीं है, फिर उसके ऊपर मैं काम करने की कोशिश करूंगा। लेकिन जो मैंने अभी कई सारे स्टूडेंट्स जो कि इस फॉल्स इल्यूजन बेस्ड, जो एफर्ट बेस्ड कह सकते, फॉल्स इल्यूजन बेस्ड एफर्ट के ऊपर चल रहे थे, जिन्होंने बहुत सारी मेहनत करी लेकिन कोई इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा था, वो ये ट्राई करके काफ़ी इंप्रूवमेंट देख चुके हैं। इसलिए मैं सभी के लिए बता रहा हूँ कि आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा और एक हफ्ते बाद ज़रूर से इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आके बताइएगा कि ये एफर्ट आपके लिए ज़रूरी है या आपके लिए बेनिफिशियल है या नहीं है। जी हाँ, अगर ये वीडियो आपके लिए अच्छी लगी है तो ज़रूर जो है इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो in the conclusion of this video, जैसा मैंने बताया कि आप जो एफर्ट करते हैं वो एफर्ट इल्यूजन बेस्ड नहीं होना चाहिए, वो एग्जेजरेटेड एफर्ट नहीं होना चाहिए, वो जो है इंटरप्टेड एफर्ट नहीं होना चाहिए, वो जो है वो क्वांटिटेटिव एफर्ट नहीं होना चाहिए। आपकी एफर्ट्स, आपकी मेहनत, आपका hard work, that should be qualitative, that should be effective. तो उसके लिए आपको क्या करना है, 15 रूल अप्लाई करिए, 10 करिए, 5 करिए, 5 plus 5 plus 5, 5 new topics learn, 5 old topics recall और 5 रिकॉलिंग टॉपिक्स प्रैक्टिस। जी हाँ, ये रहा मूल मंत्रा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, all the best.